चले तो आज का यूवारा टॉपिक रखा वो रहगा फर्टिलाजीशन के उपर जिसे इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में ने सेचन थिक है तो फर्टिलाजीशन होता क्या है ठीक है और यह किस तरीके से पॉस्बैल होता है कहा कहां हो सकता है तो हम लोग इसको अच्छे से सब्सक्राइब कर दिया और यहां पर आज हम लोग यहां पर यहां पर इसके बारे में यहां पर देफिनेटी लिखेंगे तो थे लिखने के के लेवरे में पर इसके बारे में संजहेंगे और चुरी के साथ साथ ही आपको concept बी क्लियर होता चला जाएगा fertilization का राइड तो लिखने इसके अंतरगत Achari at when I bought date में गेविट हमियो जने सिसके पश्चाथ ग्यमिटोगेव जिनेसिस के बाद प्लिठी लाइजेशन आर्ट मी होता है तक फेमिटोगेव के Fertilization Process होता है जिसमें Male Sperm Nucleus जिसमें Male Sperm Nucleus Female Egg Nucleus के साथ Female Egg Nucleus के साथ Fusion की क्रिया करता है Fusion की क्रिया करता है जिससे सिंग गैमी कॉमा जिससे सिंग गैमी कॉमा Amphimixis Amphimixis और इसी को हम लोग Plasmo Gammy भी बोलता है Amphimixis या Plasmo Gammy ठीक है वा केरियो गैमी Female Egg Nucleus के साथ Fusion करता है जिसमें सिंग गैमी Amphimixis केरियो गैमी Process के द्वारा Process के द्वारा fertilization complete होता है Process के द्वारा fertilization complete होता है अब सब्सक्राइब होता है यह जिस क्रिया को यह यह सखाय सब्सक्राइब कर दो यह पर मैंने तीन टर्म लिखे हुमें बथा पहला है sing-gammy, तूसरा यहां पर है emphymixis, emphymixis, और तीसरा यहां पर जो process मैंने लिखा है वो है cario-gammy, cario-gammy, अब बात यहां पर यहां रही है कि यह sing-gammy क्या होता है, emphymixis क्या होता है, cario-gammy क्या होता है, तो sing-gammy कहने का मतलब होता है कि union of male and female gamete membrane यानि कि यहां पर मालों यह sperm है और यह एग है यह एक दूसरे की membrane को fuse करेगा मालों यह एग है इसके साथ में sperm का head क्या करेगा touch करेगा fuse करेगा एक point पर तो जहां पर sperm और egg दोनों एक दूसरे को touch करते हैं that is called singammy इस process को अब लोग क्या बोलते हैं singammy कहते हैं अब आपको पता है कि एग के अंदर खुद का plasm होता है और sperm के अंदर खुद का plasm होता है जब यह sperm जब यह sperm एग के plasm से यहां पर दोनों का plasm sperm का plasm cytoplasm और एग का साइटो प्लाज्म आपस में मिलता है डेट इस कॉल्ड प्लाज्म गैमी प्लाज्म क्या कर रहा है प्लाज्म गैमी क्यों बोलना है क्योंकि प्लाज्म यहां पर मिक्स हो रहे हैं यह एंफी मिक्स दोनों के प्लाज्म आपस में दोनों गैमिट के प्लाज्म आपस में मिक्स ह जैसे ही प्लाज्म मिक्स होता है इसके बाद में इसके जो नुक्लियस पाया जाते है जो नुक्लियस पाया जाता है मेल नुक्लियस और फिमेल नुक्लियस जो की डेफिनेटली है प्लॉइड होते हैं आपको पता है ठीक है इन दोनों के कि अंदर क्या हो बाइश फ्यूजर सक्ष जाएप और नहीं की अब इस एंग के अंदर मेल और फीमेल जो गेमेफ है वो दोनों आपस में फ्यूज कर जाएगे इस तरीके से ने उकिलिस जो-हां वापस में फ्युजर कर गये और ये टूचैन बन गया और धिरे धिरे जैसे ही जब यह कंप्लीट होगा जब यह फर्टिलाज़ाइशनúsica लगा तो यह तो यह कंप्लीट के कि कहलाता तो याद रखना कि प्रोस तीन प्रोसस होते हैं जिसमें पहला प्रोसस नंगे होता जिसमें दो डेफरेंट क्योंकि मैल और फीमेल गेमित आपस में टच करते हैं के हम थी इंप वॉता है कमीकल ओच कहने दूसरे के chemical को dissolve करेंगे और sperm के head को एक के अंदर इंटर करने रेता है जैसे यह इंटर कर जाता है तो जाहिए जिबाते दोनों का प्लास्म घ्राइब है तो यहां पर ड्रद ओमने के बाद में लिगा यहां पर जा dużo करेंगा उप्रष्च और प्लास्म एक fertilization के process को complete कर रहा है चलिए दलाइंसे लिख लें फड़ा फड़ कुछ non-caudit कुछ non-caudits animal कुछ non-caudit animals for example insect इंसेक्ट आद में आद में फर्टिलाजेशन आद में फर्टिलाजेशन का अभाव होता है आद में फर्टिलाजेशन अपसेंट होता है जिसके कारण जिसके कारण जिसके कारण एग सेल एग सेल पर्टिलाइजेशन के बिना जिसके कारण एग सेल पर्टिलाइजेशन के बिना जाइगोट तथा एम्ब्रियो ए-m-b-r-y-o जाइगोट तथा एम्ब्रियो में घेंग हो जाता है जाइगोट चथा एंब्रीयो ने चेंज हो जाता हूप बैसे लिए कि जो जाईगोट में चेंज हो जाए गैमीट उस प्रोसेस को वह पार्थियनो जिनेसिस कहते हैं ठीक है बिना गैमीट फ्यूजन के फटिलाजिशन होना और एक नए इंडिविजुल का बन ना और पार्थियनो जिनेसिस इंसक्ट के अलावा मेली जो होता है वह तो आपको plants में देखने को मिलता है एक ने हैं से लिखें यहां पर सभी लोग नेliers लेकिन फर्टिरलिजेशन हमेशा विप के टववी होता है कि अपकॉाटिक कंडिशन में होता है अब एसा नहीं कि पाणी में ही होता है यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन के लिए प्लेस होगा ठीक है यहां हम यह कैसे हैं जो एड़ी अवस्था में ही होगा थी encantation में होता है जो जो बॉड़ी फ्ल्यूड अब पानी ना हो लेकिन बॉड़ी का जो फ्ल्यूड है उसके द्वारा हो सकता है जो बाडी फ्ल्यूड और जो बाडी बाडी फ्ल्यूड और यानि बाडी के अंदर अगर हो रहा है तो उसमें फ्ल्यूड होगा बाडी के अंदर ठीक है और पानी में अगर हो रहा है कौन से वाले पानी में हो रहा है फ्रेश वाटर में हो रहा है क और फ्रेश वाटर और सी वाटर और सी वाटर में हो सकता है में हो सकता है जालाएं से लिख लें अक्वाटिक एनिमल पर एक्वाटिक जैसे फिशेज आ दी अक्वाटिक एनिमल जैसे फिशेज आदी में बोडी के आउटसाइड बोडी के बाहर बोडी के आउटसाइड बोटर में बोडी के बाहर वाटर में गैमीट आपस में फ्यूज करते हैं अर्थात इनमें फर्टिलाजेशन अर्थात इनमें फर्टिलाजेशन बोडी के बाहर होता है बोडी के आउटसाइड होता है जिस्क्रिया को एक्स्टर्नल फर्टिलाजेशन कहते हैं जिस्क्रिया को external fertilization कहते हैं नहीं से लिखें terrestrial animal terrestrial animals में terrestrial animals में fertilization terrestrial animals में fertilization body के specific body के specific part में होता है body के specific part में होता है जिसे जिसे fertilization site कहते हैं जिसे fertilization site कहते हैं तथा body के अंदर होने वाला fertilization तथा body के अंदर होने वाला fertilization internal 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 fertilization कहलाता है internal fertilization कहलाता है राइट नेलें से पेटा लिख लीजिए है reptiles वा birds में reptiles वा birds fertilization याद रखेगा सब्सक्राइट में fertilization obiduct में होता है obiduct में होता है तथा mammals for example जैसे अगर हम लोग बात करें for example अगर हम लोग बात करें for example में यहाँ पर कह सकते है human beings mammals for example human beings में यह human में fertilization fallopian tube fertilization fallopian tube में होता है fertilization कहां होता है बटा fallopian tube में होता है चलिए अब यहाँ पर समझेंगे कि जो fertilization का mechanism है वो किस तरीके से हो रहा है ठीक है mechanism of fertilization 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 अज का हमारा जो टॉपिक रहेगा mechanism of fertilization अब यह जो मेकेनिजम हो रहा fertilization का ठीक है किस तरीके से हो रहा है कितने चरणों में हो रहा है इसको समझ रहा है तो लिखने इसमें में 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 fertilization का प्रॉसेस में में को में को में muốn कि इस पर में इस इंब में बहुत सारे चेंजेस भिफ रेयी ओन्य केमिकल चेंजेस वोगाओ अच्छेंज भुट हैं ! और सबस्लें की जसके कारण यह जिसके कारण यह आपडिव स्पयुज्ट म होद्ट जिसके कारण यहां एक एक्टिव जिसके कारण यहां एक एक्टिव स्पॉर्म में चेंज हो जाता है इस पॉर्म में चेंज हो जाता है कि तथा टेजी से रैपिड़ी से ने में दद द कर देजी से एग के पास पहुच जाता है मिस्थ तथा तिजी से एक के पास पहुच जाता है अगले के प्रतेक स्पॉम केवल अपनी इस्पशीज के अपनी ही स्पशीज के एग को या एग की और अपनी ही स्पशीज के एग की और अट्रेक्टिव होता है एग की और अट्रेक्टिव होता है एक की और अट्रेक्टिव होता है तथा इसके साथ तथा इसके साथ साथ फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस करता है तरह इसके साथ फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस करता है तो इतना समझ मैं आप सभी लोगों को इसके अंदर बहुत सारा कैमिकल चेंजेज होगा और जैसे यह कैमिकल चेंजेश होगा तो पहले तो इस पर्म विचारा बड़ा सा उदास्त है लेकिन जैसे इसमें केमिकल चेंजर होते हैं यह काफी एक्टीव हो जाता है तो आंके खुल जाती हैं मुह इस तरीके से हसने लगता पहले सो रहा होता है फिर हसने लगता तो यह कैसा होगा एक्टीव हो गया सबसे पहले क्या होगा इन एक इन एक्टिव स्पॉम में क्या होता है ठीक है और यह तेजी से क्या होता है एगी की ओर ठीक है अट्रैक्ट होने लगता है और इसमें कι स्पेशिलिटी है की जो भी सपहर हो जोवी सपहर होगा जिस ढबर है जाता है अ darkest पçosर्ट मेरे नहीं हो आप में मार देंगे अच्छल है निकालती है करती है जाते हैं इसके सासा अपरसेश करता है आगे लिए यह प्रॉसेश इस पर में पाये जाने वाले यहा प्रॉसेश इस पर में पाए जाने वह धाले कि एक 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 अहगे पाए जाने वाले आप एक में पाए जाने वाले फर्टिलाइजियन रिस्प्टर बहुत इंपर्टन्ट रिसेप्टर होता है कि क्या करते हैं जैसे कि आपके अनुप सर ने आप लोंको जब अच्छे से समझाएंगे कि यहां पर यह जो एंटी फर्टिलाइजीन है यह एक ऐसे रिसेप्टर होते हैं जो एंजाइम के ही यह हम यह कह सकते हैं कैमिकल रियक्शन के द्वारा ही यह एक दूसरी को पहचानत लेकिन खास बात कर सकते हैं लेकिन खास बात क्या रहे हैं कि एक स्पॉम एक ही एक को क्या करेगा अब आप कहेंगे सर्ग एसे भी एनिमल हैं कुछ ऐसे भी जिने एक साथ में वह कई बच्चों को जर्म दे सकते। चाहता है खुषन आता है वह सारा बच्छों के मन पनाइं अगर एक साथ जो फीमेल इसी वज़े से क्या होता है कि यहां पर उस एग के अंदर हो जाता है जिसके कारण क्या होता है एक एग के अंदर एक नुक्लियस होने के वज़ा है उसके अंदर दो नुक्लियस हो जाता है और एक नुक्लियस को एक स्पॉंफियूज करता है तो दूसरा नुक्लियस को दूसरा इस पॉंफियूज कर देता है जिससे क्या होता है कि एक फीमेल बाड़ी के अंदर कौन सा हम पाए जा सकते हैं तो यह आपकी जो रिसेप्टर हैं यह आपकी जो रिसेप्टर हैं पूछे जा सकते हैं कि कौन सा पाया जाता है तो आपके एंटी परियों कैमिकल और रिक्षन के कारण रियक्रण के कारण पॉसिबल होता है अच्वे रख्याइब रियाक्षन के कारण पॉसिबल होता है है चलिए सेकेंड फांट लिए सब्सक्राइब के पलडायजस स्पेशल टाइब के ओर एंपाने घंड दोते हैं थ्लाइजियन की स्परेशल्स के बने होते नियर्ट एक द्वारा एक द्वारा से क्रीड होते हैं जो एक द्वारा से क्रीड होते हैं जबकि work की अन्टी फर्टिलाइजी जबकि anti-fertilizing acid proteins होते हैं जबकि anti-fertilizing acidic proteins होते हैं जो male spums की जो male spums की surface पर पाये जाते हैं जो मेल-इसपॉंज की सर्फिस पर पाए जाते हैं जह आई से लिए बोट इस फर्टिलाइजीन बोट फिटीलाइजीन वह एंटी फिर्टिलाइजीन बोट फटिलाइजीन वह एंटी फटिलाइजीन प्रतेक के लिए या प्रतेक इस पसी स्मे इसले ब्रतेक इस पिसीज में स्पैसिफिक होते हैं विशेश होते हैं तथा एक दूसरे के लिए इनकी प्रापर्टी कि एक दूसरे के लिए इनकी इंक्ती प्रापरटी प्रसेसता होती है कि इसी कारण कि इसी कारण एकुस पेशिल है एंटी फिरिटिलाइजेन वाला चिछ इस strict एक कि इस quarter चेएजिन वाला स्पान कि अपनी ही इस सीज के अपनी ही स्पिसीज के स्पैसिफिक अपनी ही स्पिसीज के स्पैसिफिक फर्टिलाइजीन वाले एग की ओर अट्रेक्ट होता है अट्रेक्ट होता है तता इसके साथ तता इसके साथ फर्टिलाइजेशन की क्रिया करता है तता इसके साथ फर्टिलाइजेशन की क्रिया करता है थर्ट पॉइंट लिखे बड़ापट थर्ट पॉइंट लिखे है प्रतिक मेल स्पॉम के आ ए ए ट्मेल स्पर्म 거지 के एंटीरीर एंड पर मैं क्वेंप के च्वेल किन ऐस ए एंटीर एंड पर क्वेंप के सिमिलर के एंट्रो जोंड पाया जाता है हो ईक्नोग पाया जाता है जो एंजाइम जो एंजाइम लाइसीन का सेक्रीशन करता है तथा एंग मिम्ब्रेन तथा ihrem मेंब्रेन संद्री सा या और से को डिजाल कर जो एग मेंब्रेन को डिजाल कर देता है, या निकी एग मेंब्रेन जो की ऐग्रोजोम के दौरा स्पाम्स के एक्रोजोम के दौरा जिस कारण क्या होता है या जाइम्वरेन है उसको क्या क्या करने थे बट्र पाता है और और डिजॉल्ब करने के पाई जाते हैं अगर आपने लेक्ष्टर नहीं देखा तो उसको दिख देटा करते हैं जा लिए विए नेक्लियस कि मेंबरेन को डिजॉब कर देता है जिसके पश्चात जिसके बाद मेल इसके बाद मेल इस्पर्म का निउकलियस कि मेल इस्पर्म का निउकलियस कि एग साइटो प्लाज्म में यहां यहां पर हैड़ भी कह सकते हैं इंटर करता है कि इंटर करता है इंटर करता है अर्थाथ हम यह कह सकते हैं अर्थाथ एक्रोसों अर्थाथ एक्रोसों इस फर्टिलाजेशन के समय कि मेल स्पर्म्स को कि मेल स्पर्म्स को कि एग में इंटर करने में सहायता करता है कि एक में इंटर करने में सहायता करता है इस फोर्ट पॉइंट लिए फटाफ़ पर लिए पोर्ट लिए अ मेल स्पर्म का मेल स्पर्म का इस पर्म का तो यह वल है रीजन इस पेल है रीजन किल्न कि क отвеч to प्लास्म कि एक साइटो प्लास में इंटर करता है प्रवेश करता है कि जिसे मेल प्रो-नुक्लियस कि जिसे मेल प्रो-नुक्लियस कहता है जिसे मेल प्रो न्युक्लियस कहते हैं आप एक लाइन छोड़ करके नई लाइन से लिखेंगे एक लाइन छोड़ करके नई लाइन से लिखेंगे किसी एग में एक से अधिक एक से अधिक इस्पर्व इंटर करते हैं एक से अधिक इस्पर्म इंटर करके इंटर करके कि फर्टिलाजेशन की कर सकते हैं जिस प्रक्रिया को पॉली स्पर्मी इस प्रक्रिया को पॉली स्पर्मी कहते हैं पॉली स्पर्मी कहलाएं पॉली स्पर्मी क्या होता है एक सब्सका इंटर करना पॉली स्पर्मी कहलाता है पालिस्पर्मी कहते हैं इसे डिफरेंट मेथट द्वारा इसे डिफरेंट मेथट द्वारा प्रिजर्म किया जा सकता है रोका जा सकता है जिसे कुछ एनिमल में जिसे कुछ एनिमल में पूच एनिमल में पूच एनिमल में फर्टिलाजेशन के तुरंत बाद जिसे लोग बात कर लें तो इसके बाद में एक के चालों तरफ एक मेंब्रेन बन जाती है ठीक है और वह मेंब्रेन बनने के बाद में क्या होती है उससे जो उसके आस-पास पाये जाता है उसके आस-पास पाया जा रहे हैं वहीं पर क्या कर दिये जाते हैं ठीक है किसी-किसी मैं यहां हैं किसी किसी एनिमल्स में यह सेटा यह पराइन यह प्रपार्टी पाई जाती क्या यह बताते हूं कि है ज Eagles में आप के तुरंद बाद एक फर्टिलाज़चन मेंब्रेन अ कि एक फर्ट इसन घंवरेंड डिव्शॉज करने के बाद प्रोडियूस करने के बाद रोका जा सकता है रोका जा सकता है तथा एक स्पर्म के अलावा एक्स्ट्रा स्पर्म्स एक स्पर्म्स के अलावा एक्स्ट्रा स्पर्म्स के इंटर को यैंनी प्रवेश को ट्रोड स्पर्व किया जा सकता है तो मनाने बता है कि यहां पर एक पाया जा रहा है ले इसका नुव्यव कि भाग लगई यहां पर बहुत सारे पांस हैं और एक स्पॉम आगये अच्मिंगे बता है वह सबा में पिछे हैं एक बून में दो लाग में क्या स्पास सिम्स कहा जाता न और एक बारなら ना सीमेन से क्रीड होता है सीमेन जो होता है क्लैक्शन और स्पॉम होता है ठीक है जो यह इनकी क्या होती है रणिंग होती वह तेजी से बाग मिल्खा बाग वाली और जो सबसे एक्टिव स्पॉम होता है वो धुआधार तरीके से मालों यहां पर भी इस पॉम पाया जाना सबस्क्राइब यह चलाता लेकिन अगर यह इससे भी जाता एक्टिव है तो यह यहां से और तेजी से जैसे होता है एक और सपन्म और से ऐठ निदोर के न्युक्लियस स्फ्यू राइड वैसे ही प्लेंग जो होता है अपने चारहो तरफ मेंब्रेम की जससे एक्ट्राज इस सब्सक्राइब यहा पर आया होके है इन संसे यहां पर ढहाए हूं आई इंटर करने की पावर किया आपके प को सब्सक्राइब है यह उसक्क था गण पर हम नों का यहां पर यह प्रासफ होता लाक है यह यह हमेंगों Level आपको पूरा लिखना पड़ेगा लिखना पड़ेगा और इसके बाद में हमारे नेक्स टॉपिक रहेगा वह रहेगा क्लीवेज के उपर बहुत इंपॉर्टेंट है लांग पूर्शन आपका पूछा जाता है क्लीवेज के उपर तो मैं इसको डिसकस करूंगा कर